हेलो दोस्तों, rashmikiduniya में आपका स्वागत है। आज हम लोग पहुँचे हैं प्रयागराज के सबसे पुराने मंदिर कौमारी महादेव। प्रयागराज के सिविल लाइंस एरिया में रेलवे कॉलोनी में ये मंदिर है। ये मंदिर रेलवे ट्रैक के ठीक बगल में है। मंदिर में लगे शिलालेख से पता लगता है कि 1895 में इसको दोबारा बनवाया गया था। कहा जाता है कि ये मंदिर 400 साल पुराना है। मान्यता यह है कि 400 साल से अधिक समय पहले एक औघड़ साधु शिव की आज्ञा अनुसार प्रयाग आए और घनघोर जंगल के बीच उन्होंने मिट्टी से ही एक शिवलिंग की स्थापना करी। इस मंदिर में स्थापित शिवलिंग को उसी औघड़ साधु के नाम पर कौमारी महादेव के नाम में प्रसिद्धि मिली। अब इस जगह पर एक सुंदर मंदिर बन चुका है। बेहद ही शांत वातावरण में आश्चर्यजनक तरीके से यहाँ विभिन्न फूलों की सुगंध की अनुभूति होती है, जबकि यहाँ पे कोई भी फूलों के पेड़ नहीं हैं, फिर भी इस मंदिर में फूलों की खुशबू आती है। लोग इसे चमत्कार मानते हैं। यहाँ का वातावरण पूरा आश्रम की तरह लगता है। यहाँ आकर बहुत ही शांति की अनुभूति होती है। ये पुराना कुआं जो अब बंद कर दिया गया है। साधु के द्वारा स्थापित शिवलिंग साधु के तप से पत्थर में परिवर्तित होकर सदैव को शिव स्वरूप में विद्यमान हो गए। कौमारी महादेव को प्रयागराज का रक्षक भी माना जाता है। यहाँ पर स्थापित शिवलिंग चारमुखी है। कहते हैं कि ये चारों दिशाओं से इस शहर की रक्षा करते हैं। मंदिर परिसर में स्थापित अन्य मूर्तियों को देख के भी लगता है कि ये बहुत ही साल पुराना मंदिर है। आइए बाबा भोलेनाथ के दर्शन करते हैं और लोगों का साथ ही साथ मेरा खुद का भी मानना है कि जो भी यहाँ पे मांगा जाता है वो ज़रूर मिलता है। जय भोलेनाथ, ओम नमः शिवाय।